Hello friend, welcome to Gyaan plus. UP triple S C से बड़ी खबर। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता ही है, इस चैनल के माध्यम से तमाम भर्तियों के जो लेटेस्ट अपडेट होते हैं, जो नई भर्तियाँ आने वाली होती हैं, इन सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं की चर्चा की जाती है। तो इसी सिलसिले में एक खबर आ चुकी है, वो भी यूपी गवर्नमेंट के द्वारा एक ऐलान किया गया है। सरकार कह रही है कि पंद्रह हज़ार से अधिक पदों पर भर्ती पूरी की जाएगी चुनाव से पहले। चुनाव से पहले नए पदों को भी भरा जाएगा, ये बात चल रहा है। नए पदों में लेखपाल की बड़ी भर्ती होने वाली है, सैंतालीस सौ से अधिक पदों पर लेखपाल की भर्ती की जाएगी। तो क्या इसकी जो घोषणाएँ की गई है यूपी सरकार के द्वारा, क्या उसके फैक्ट्स हैं, इन्हीं सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, चीज़ों को डिटेल से देखते हैं। आज के न्यूज़पेपर के माध्यम से यहाँ पे बताया जा रहा है कि लोकसभा चुनाव से पहले विज्ञापन निकालकर आवेदन लेने की तैयारी चल रही है। तो लोकसभा चुनाव से पहले ही यहाँ पे नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलने वाला है। अकॉर्डिंग टू यहाँ पे देख सकते हैं यूपी सरकार, यूपी सरकार छः महीने में पंद्रह हज़ार देगी नौकरी। तो अगले छः महीने के अंदर आपको पंद्रह हज़ार भर्तियाँ देखने को मिल सकती है। अगर मोटी मोटी बात करें तो इसमें सात हज़ार से ज़्यादा नए पदों के लिए आवेदन मांगे जाएंगे। तो सात हज़ार नए पद का आवेदन अर्थात पीईटी 2023 के जरिए किया जाएगा। वहीं सैंतालीस सौ लेखपाल पदों पर भर्तियाँ की जाएंगी। यूपी में भर्तियों की स्थिति किस प्रकार से है यहाँ पे आप देख सकते हैं। अप्रैल सत्रह से दो हज़ार, दो हज़ार सत्रह से दो हज़ार बाईस तक यहाँ पे देख सकते हैं तीन लाख बासठ हज़ार आठ सौ पचास, पाँच सालों में इतनी वैकेंसियाँ दी गई। इसके अलावा अप्रैल 2022 से अक्टूबर 2023 तक अड़तीस हज़ार एक सौ तीन वैकेंसियाँ यहाँ पे दी गई हैं। बात करें यहाँ पे डिटेल से तो लगभग दस हज़ार पदों के लिए भर्ती परीक्षा होगी यहाँ पे, ये भी बताया जा रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं राज्य सरकार छः माह में पंद्रह हज़ार पाँच सौ छियासी युवाओं को नौकरी देने जा रही है। इसमें नए सात हज़ार एक सौ बहत्तर पदों के लिए आवेदन लिए जाएंगे। दस हज़ार एक सौ उनतालीस पदों के लिए परीक्षा कराते हुए भर्ती प्रक्रिया होगी। इस संबंध में विभिन्न आयोग ने शासन को सूचना दी है कि सबसे अधिक जो पद है यहाँ पे देख सकते हैं आप, राजस्व लेखपाल के सैंतालीस सौ पदों पर भर्ती की जाएगी। आप देख सकते हैं अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की बात करें तो ये भर्तियां जो अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के ही माध्यम से की जाएंगी। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग इसके लिए जल्द आपको विज्ञापन निकालते हुए ऑनलाइन आवेदन प्रक्रिया करेगा। इसके अलावा यहाँ पे बताया जा रहा है कि आठ हज़ार पचासी राजस्व लेखपाल के पदों पर भर्ती प्रक्रिया पूरी कर चुकी है, चुका है। इसके अलावा यहाँ पे साथ साथ अवर अभियंता, कनिष्ठ सहायक की तकनीकी संवर्ग पदों के लिए आवेदन लेगा। आयोग सूत्रों के मुताबिक लोकसभा चुनाव की अधिसूचना जारी होने से पहले विज्ञापन निकालते हुए आवेदन लेने की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी। राज्य सरकार ने छः माह यानी जून 2024 तक विभिन्न आयोगों द्वारा रिक्तियों के आधार पर भर्ती प्रक्रिया पूरी करने का निर्देश दिया था। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग सबसे अधिक चौवन सौ सैंतालीस पदों पर भर्तियों के लिए आवेदन लेगा। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश लोक सेवा, सॉरी, उत्तर प्रदेश संघर्ष सेवा चयन आयोग की भर्तियाँ होने वाली हैं। यहाँ पे देख सकते हैं चौवन सौ सत्तावन। इसके अलावा यूपी लोक सेवा आयोग पाँच सौ अट्ठानवे, विद्युत सेवा आयोग उत्तर प्रदेश पावर कॉरपोरेशन ग्यारह सौ छत्तीस पदों पर भर्तियाँ करेगा। तो ये तमाम भर्तियाँ होने वाली हैं। तो देखिए क्या होता है आगे, सरकार तो कह रही है, तो हो सकता है आपको कुछ दिनों के अंदर लेखपाल के बड़े पद सैंतालीस सौ पदों पर जो विज्ञापन है देखने को मिल जाएगा पीईटी 2023 से। जी हाँ, पीईटी 2023 से हम तो उम्मीद यही करते हैं। और जो लंबित भर्तियां हैं उनको सबसे पहले क्लियर कराया जाए। एएस वाले अभ्यर्थी, अब जेई वाले, इसके साथ साथ वीडियो री एग्जाम वाले, वीडियो री एग्जाम वाले अभ्यर्थी भी लगातार परेशान हैं। उनका जो मामला हुआ है वो सीधा सीधा सरकार सामने आया, आयोग सामने आया, सीधा क्लियर करे कि कब तक रिजल्ट जारी होने की संभावना है। बाकी लगातार एस वाले और जेई वाले अभ्यर्थी धरना प्रदर्शन दे रहे हैं। हो सकता है कुछ दिन में आपका जो ये मेहनत है रंग लाए। इससे संबंधित जो भी नई अपडेट आएगी तो हम आपको समय समय पे बताते रहेंगे। फिलहाल यहाँ पे देख सकते हैं आज से कांस्टेबल भर्ती के प्रवेश पत्र डाउनलोड हो सकेंगे। तो यूपी पुलिस के जो एडमिट कार्ड है आज से डाउनलोड होना प्रारंभ हो जाएंगे, आपको पता ही होगा। सत्रह और अठारह को चार पालियों में इसकी परीक्षा कराई जानी है। इसके अलावा अगर सेंटर की बात करें तो सेंटर भी होम डिस्ट्रिक्ट में ही दिया गया है अभ्यर्थियों को, जो कि एक बड़ी अच्छी बात है। अन्यथा ज़्यादा दूर दे, सेंटर दे देने से अभ्यर्थियों के ख़ास तौर पे लड़कियों को काफ़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। तो ये रही पूरी अपडेट। तो नई अपडेट जब तक आएगी तो हम आपके सामने अपडेटेड वीडियो लाएंगे। मिलते हैं नए वीडियो में नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।